आज हम लोग करेंगे profit and loss के questions, exam approach कि किस तरीके से हमें exam में questions solve करना है, ठीक है, अगर आप दरोगा comments का prepare कर रहे हो, ठीक है, तो यह must है कि अगर आपको merit list में आना है, तो आपको maths and listening 30 out of 30 score करके आना है, और अगर 25 आता है, तो 25 में से 25, पूरे questions आपको solve करके आना है ठीक है, और वो कैसे होगा, वो हम आपको questions wise बता रहे हैं, ठीक है, और बीच-बीच में हम आपको guide भी कर रहे हैं, तो अगर नए हो चैनल पर तो subscribe करेंगे, बेसिक से start करेंगे, ठीक है, basic questions से, चलिए, और यह सब चीज आपको परहा दिया गया है, courses में, यहाँ आपको practice questions ठीक है, दूसरो 34 रुपया में बेचने पर 17% का लाव होता है, तो वस्तु का क्रे मुल्य क्या है, बहुत ही basic सा questions हो, और इस टाप के भी questions पूछ लिए जाते हैं, अब यह है, कि basic questions है, पर आप कितने कम टाइम में इसको कर पाते हो, ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें, यहाँ हमें क्या निकालना है, तो हमें जो निकालना है, वो हमें निकालना है आपका एक वस्तु का, जो आपका वस्तु का तो 234 रुपे में बेचा जाता है मतला हमें SP दिया हूँ है ठीक है और 17% का लाब हो जाता है तब पुछाए कि इसका CP क्या है तो CP पहले मैं फॉर्मूला से बताता हूँ ठीक है एक चीज़ हमने आपको समझाए कि आना हर चीज चाहिए जहां जो अस्त्र हम यूज कर सकते हैं व मुझे यहां दियावा है 234 उपर लिखूँगा मैं 100 नीचे में क्या लुखूँगा तो 100 प्लस माइनस है मतला मुझे यहां प्रॉफित हो रहा है तो टोटल केतना है 17% प्रॉफित है तो 117 ठीक है इसको जब आप सॉल्ब करोगे तीक है आपको डायरेक्ली इसको कर सकते ह तो यह टू टाइमस में चला जएगा तो 200 इसका एंसर आजएगा एक तरीका तो यह है कि बट जह हमारा समझ क्या बोलता है हमनी कैसे आपको समझा है कि 17% अगर प्रॉफित बोला है सेकेंड मेठड देख लो ठीक है 17% अगर प्रॉफित बोला है तो 17 वाइस सो हो गया 2700 हो गया मतलब CP कितना है उसका क्योंकि profit and loss जो होता है वो हमेसा होता है किस पर क्राय मुल्या पर स्थिक है तो 17% बोला profit हो यह हैRN में ठीक है नीचे बला क्या है CP है उपर बला क्या है आपका profit है तो SP कितना हो गया विक्रिय मुल्य के इतना हो गया 117 हो गया जो कि मुझे कितना दिया हुआ है 234 दिया हुआ है कितना टाइम से इसका ट्वाइस है मतलब मुझे मिल गया तो 100 को भी आप दो टाइम कर दो ठीक है तो कितना हो जागा यह 200 हो जाएगा ठीक है SSC के पेटर्न के हिसाब से मैं बता रहा हूँ ठीक है तो एक वस्तु को 352 रूपया ठीक है 252 रूपया 88 पेसे में बेशने पर राम को 12% के हानी हुई ठीक है तो वस्तु का क्रे मुल्य क्या है यहाँ आपको याद रहे ठीक है प्लस माइनस प्रॉफिट लॉस जो भी कितना है SP है आपका 352.88 में यह पैसा में दिया तो इसको रूपी से पॉइंट लगा दिया इसले और यहाँ आपका 100 और नीचे क्या है मेरा क्या हुआ है एक पर चेक कर लेते हैं तो यहाँ 88 पैसा 12% का हानी हुआ हानी हुआ है मतलब 100 में 12 माइनस कर दो तो आपका यह 88 आ सब्सक्राइब और एक तरीका मैंने अभी जो आपको ऊपर समझाया था ठीक है तो आप वह भी कर सकते हूँ यह एक नया तरीका थोड़ा नया क्या है मतलब बेसिक से आप इस तरीके से भी सोच सकते हो क्या सोचोगे कि कोई भी जो हमारा CP होता हुआ हो खुद में कितना हो हो ठीक है hundred percent मतलब क्या होता है वो one मैंने percentage बहुत ही basic से आपको संझाया है ठीक है तो वो खुद में कितना होते हमेशा हमेशा एक होता है hundred percent होता है ठीक है तो उसमें अगर 12% हानी हो गया क्या है कि अगर इतने में पैसे बेचने पर 12% का हानी हो जाता है 12% का हानी होना मतलब क्या, अब हो कितना बचेगा, 88 बचेगा, तो यही 88% जो आपको दिया हुआ है, थोरा सा अगर समझ करते हो, तो यह भी आपको समझ में आ जाता है, 352.88 दिया हुआ है, तो आप यहां से अपना 100% निकालोगे, आपका एंसर यही आएगा, 4-0-1, ठीक है बहुत तरीके हैं, बस सोचने का आपका बस, बस यह करना है कि कम समय में मुझे कैसे सॉल्व करना है, ठीक है, चलिए, अब यह कोशन देखना, बहुत ही अच्छा कोशन है, ठीक है, इस टाइप के कोशन बहुत ही रिसेंटली, बहुत सारे एक्जाम में पूछा गया, आप 560 रुपया में खरी दी, एक पर उसे 15% लाब और दूसरे पर 10% हानी हो गए, ठीक है, यह चीज़ आपको समझ में आया होगा, एक मिनिट, ठीक है, तो उसने 2 घरी खर दी है, एक वैक्ति ने 2 घरी, ठीक है, 560 रुपया में खरीदा उसने, ठीक है, एक पर उसे 15% का लाब हो रहा है, और दूसरे पर उसे 10% का हानी हो रहा है, तो इस परकार से, ना लाब हुआ, ना हानी हुआ, तो पूछाए कि परते घरी का, ठीक है, क्रेमुले का है, पहले आप खुद स्वाल करो, दोनों का CP बताओ, उसके बाद मैं बताता हूँ किसको करना कैसे, सबसे पहले परसेंटेज का हम लोग यूज़ करेंगा, तो पहले तरीका आप इसको जो सबसे सोटेस्ट आप समझ सकते, इसको हम लोग कैसे कर सकते, देखो, यहां क्या बोला है, दो CP है, मतलब दो क्रेमुले, एक में CP1 ले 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 तो, एक में CP2 ले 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 ता हूँ, सबसे बेसि हानी हुआ दूसरा पर, तो मतलब दोनों क्या हो जाएगा, इक्वेल हो जाएगा, मतलब बोलने का तरीका यह है, और लिखने का, कि CP1 इसका अगर हम लोग निकालते हैं, कितना, 15% इक्वेल टू कितना हो जाएगा, जो 15% का, जो लाब हुआ है, दूसरे पर जो 10% का हानी ह यह इक्वेल है, तभी तो ना उसको लॉस हुआ है, ना उसको प्रॉफिट हुआ है, जितना का खरदा था, उतना का ही, वो 560 में टोटल बिग गया, ठीक है, तो CP, जो 2 है, कितना हो जाएगा, 10% का हो जाएगा, तो इसको अगर आप काटते हो, तो 53 जा, 52 जा, में है, तो 5 unit हो गया, 5 unit equal to मुझे कितना हो है, क्योंकि दोनों का CP एक साथ है, दोनों कितने में खरदा था, ठीक है, समझ में आया, 560 जब यह खरदा था, ठीक है, तो आपका यहां कितना आजाएगा, 5 1 जा 5, और 5, फिर से यहां 1 आजाएगा, और फिर से यहां 2 इसका आप निकाल लो, into 112 कर दो, तो कितना हो जाएगा, यह 4 हो जाएगा, ठीक है, यह 2 हो जाएगा, तो पहला का CP था, वो कितना था, 224 था, आप डाइरेक्ली माइनस भी कर सकतो, 560 से 224 माइनस करोगे, तो next आपका आजाएगा, 336, यह आप डाइरेक्ली फिर से इसको क् 12 कर दो, तो यह आजाएगा, आपका कितना, 303, 36, ठीक है, इसको add करोगे, तो आपका, देखो कितना आजाएगा, 6, 4, 10, 3, 2, 5, 1, 6, 3, 2, 5, 560, समझ में आएगा, यह सबसे बेसिक तरीका था, अगर इस questions को करना चातो, अब यह तरीका तो आपको समझ में आगिया, ठीक है अब next, क्या हम इसको किस तरीके से कर सकते, देखो, जो अच्छे questions होगे, मैं इसको इस तरीके से समझा दूगा, का आप भूलोगे ने, 2, 3, 3 तरीका अपने notebook में लिख लेना, ठीक है, देखो, अब हम बताते हैं आपको mix and allocation का, ठीक है, mix and allocation क्या है, कुछ नहीं, वो average ही होत और overall मेरा क्या हो रहा है, नब profit हो रहा है, नब profit हो रहा है, नब loss हो रहा है, तो मैंने यहाँ जीरो लिख दिया, अब इसको यहाँ, cross multiply हम लोग करते हैं, ठीक है, यह सब चीज में बढ़ाओंगा, अगर course में अभी नहीं परियो आप लोग आगे बढ़ाओंगा इस चीज यहाँ निकल के आते हूं, हम इसा base पी निकल का है, मतलब, simple सा बात है, जो हमारा profit and loss जो होता है, जो हम लोग percentage लिखे हो, किस पे निकलता है, हमारा CP पे निकलता है, तो जो हमारा यहाँ आएगा, वो CP होगा, तो यह हो गया, आपका 2, यह हो गया, आपका 3, तो total कितना हो ग क्या, एक और तरीका हम लोग यहाँ सोच सकते थे, यह इतना ही रखे, एक आप basic से भी इसको सोच सकते हो, कर दूँ वो भी, चलो, अब एक पर basic समझ लो इसका, एक basic क्या बता है, देखो, ऐसे इसको आप option से भी कर सकते हो, पर option मेला बात में निकले, देखो, अब इसको कै होगे, माली जो की, total मुझे दिया होगे, माली जो 1x है, ठीक है, 1x है, एक का जो CP है, वो x है, तो दूसरा क्या क्या होगा, 560-x होगा, सही बोल रहा हूं, ठीक है, total अभी यह जो होगा, 560 equal to, ठीक है, पहला में मुझे कितना होगा, 15% का profit हो रहा है, तो मैं इसको 15 by 100 100 लिग सकता हों में, ठीक है, और दूसरे में मुझे क्या हो रहा है, दूसरे में मुझे 10% का loss हो रहा है, दूसरा का CP क्या है, 560-x, इसको कितना मेरा loss हो रहा है, तो 90 by 100, ठीक है, और इसको जब आप add करोगे, तो मुझे कितना मिलेगा, मुझे इतना ही मिलेगा, क्योंकि उसने बताया कि ना profit रहना लौस हुआ तो पहला का जो मुझा CP है मेरा क्यूंकि पहला का मेने Kan You Moolies लिए था एक्स तो दुसरा का Kan You Lye हो जाता 5560- एक्स तो पहला का मेने यह विक्रिय मुल्य लिए यहां और दुसरा का यहां विक्रिया मिलिया, विक्रिया मतलब selling price, ठीक है, तो पहला में 15% profit हुआता, तो 115 लिख दिया, दूसरे में मेरा 10% loss हुआता, तो 90 by 100 लिख दिया, इसको solve करोगे, तो आपका X का मेलू आजेगा, उसको minus कर लेगा, ये भी कर सकते, एक तरीका और है, वर उसको हम छोड़ अगर सबसे पहला मेला, यूस कौन सा करूगा आप सबसे पहला मेला, देखो, तो मैंने क्या बोला, 2 है, तो CP1 का 6% है, इक्वल टू कितना है, मैं fast करके दिखा दूँ, ये चताओ 15, CP2 का क्या हो जाएगा, ये 15 by 2, 15 by 2, तो CP1 by CP2 लिखो, CP1 by CP2 लिखेंगे, तो क्या हो ज आजएगा, यहाँ 6 आजएगा, तीन से काटो, यहाँ 5 आगे, तीन से काटो, यहाँ 2 आगे, ठीक है, और एक चीज बता दू, ठीक है, आपको timer लेके question solve करना है, ठीक है, मैं बताओंगा timer, एक question को 1 से 2 मिनिट में करने की solve करो, ठीक है, पहले 2 मिनिट ले लो, ठीक है, तो यह हो जाएगा, तीन से काटो, तो 5 हो जाएगा, तीन से काटो, तो 6 हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा, 5 by 4, मतलब total कितना आगे, total CP दोनों का मिला के 9 unit, 9 unit मुझे कितना दिया हो है, 1350, अब जब मुझे पता चल गया, कि 9 unit 1350 है, ठीक है, तो 1 unit मुझे पता चल जाएगा, यहाँ से, ठीक है, ठीक है, यह हो जाएगा, आपका, 9109, अब यहाँ करके, 9109 आएगा, तो यहाँ कितना चार आजएगा, 4, 1, 5, 9, 45, 9, 45, तो 1, 5, 0, 150, इसका multiplying factor हो, मतलब 9 unit अगर तो 350 है, तो 1 unit कितना हो जाएगा, 150, मुझे क्या पोचा है, 5 unit, पहला का अगर मैं CP निक 12, 1350 आजएगा, देख लो, सही हो के answer, ठीक है, समझ मैं है, best, best, चलो, अब यह देखो, एक वस्तु कुछ रूपय में 20% हानी पर बेची गई है, यदि, इसे 10% लाप पर बेचा जाता, तो 968 रूपया होता, प्राप्त होता, बहुत ही basic सा question है, ठीक है, बोला जारा कि, एक वस्तु कुछ रूपय में, मतलब 20% हानी पर बेची गए, ठीक हानी पर बेच दिया, मतलब क्या, कितने पर बेच दिया हो, 80% पर बेच दिया, 80% पर बेच दिया, यदि, इसे 10% लाप पर बेचा जाता तो, इतना, उसको बेचा जाता तो, 968 प्राप्त होते, ठीक है, 968 प पूछा कि हानी पर वस्तु कितने रुपे में बीच जा गया तो 80% मेना पूछ रहा है तो 80% मेना कितना होगा यह पूछ आप डायरेक्ली इसको तो बसी कर सकते हो ठीक है तो यह आजएगा आपका 704 आजएगा कितना आजएगा 704 ठीक है देखो solve करने भी आना चाहिए ठीक है अगर calculation mistake कर दोगा तो problem हो जागा तो वो solve करने तो ध्यान से करना है बहुत बार मैंने बताया भी है कि किस तरीके से करना है ठीक है इसका 704 एंसर आजएगा ठीक है अब यह देखो 25 वस्तु का क्रेमुल ठीक है SP 20 वस्तु का क्रेमुल मतलब CP के है ठीक है हिंदी इंग्लिस हमने इंग्लिस है पर रहा है ठीक है इसपेसली आप लोगों के लिए हिंदी में लाया जा रहा है ठीक है तो 25 SP of 25 मतलब यहां ध्यान से समझो within a second answer आप निकाल लोगे देखो 25 वस्तु का जो विक्रेमुले है व 20 वस्तु के क्रेमुले के बराबर है तो पूछाए कि लाब होगा कि हानी होगा ठीक है बहुत ही basic सा question है ठीक है तो simple हो रहा है कि 25 वस्तु का विक्रेमुले मतलब SP कितना है 20 वस्तु के क्रेमुले के बराबर है ठीक है तो आप 55 25 5 4 20 CP by SP कितना हो जाएगा ठीक है तो CP हो जा तो देखो CP आपको 5 देख रहे है, SP आपको 4 देख रहे है, तो मतलब ज्यादा पर खरीदा और कम पर बेज दिया, difference कितना होगा, देखो यहाँ 1, 1 का difference मतलब CP 5 है और SP 4 है, ठीक है, तो 1 क्या हो गया, लॉस हो गया, और किस पर होगा, आपका CP पर होगा, तो यहाँ 5 लेख दिया, 1 by 5 equal to कितना होता है, 20% होता है, ठीक है, इस टाइप के questions पूछे जाएंगा, प्लीज कर लेना, यह आप होंबक में करके आओ, नहीं चलो, यह questions important है, इसको भी मैं करबा देता हूँ, ठीक है, 11.10 रुपे के खरीदे जाते हैं, तथा 10.11 रुपे के बेचे जाते हैं, लाब परसेंट ग्याद कीजिए, यह बहुत ही basic सा question पर हमेशा पूछा जाते हैं, ठीक है, देखो, 10 रुपिया में, 10 रुपीज में 11.10 रुपिया खरीदे जाते हैं, ठीक है, उसके बाद कर दिया उसने, ठीक है, मतलब profit होगा, यह तो theory होगा, ठीक है, तो option आप eliminate कर सकते हो, जब option उस type से है, और फिर से क्या बोला है, 10 रुपिया में 11 संत्रे, फिर से 11 रुपिया में 10 संत्रे, ठीक है, 10 संत्रे, अब देखो, इस type के question में क्या होगा, आप quantity equal कर लेना, ऊपर 10 multiply कर देना, और नीचे आप क्या कर लेना, 11 multiply कर देना, ठीक है, तो यहाँ करोगे तो यह कितना हो जाएगा, देखो, तो यहाँ 10, तो पूरा में 10 करना, तो 100 रुपिया, ठीक है, और यहाँ कितना हो जाएगा, 110 संत्रे, फिर से यहाँ क्या हो जाएगा, आपका, 121 रुप हो रहा है 21 रुपया का प्रोटिव किसके 100 के ऊपर तो 100 इंटू 100 ठीक है तो कितना होजेगा 21 परसेंट इसका गरेक्ट इस टाप के कोशन में क्या होता है ना देखो सिंपल आपको क्या करना पड़ता है कि आपका जो यह quantity दिया हुआ वह आपको इक्वेल कर लेना है जैसे कि 10 रुपया में 111 एक खरीद रहा था तो 11 मैंने लिख दिया 10 रुपया में 111 श्थी इसके बाद क्या बोलाए कि 11 रुपया में 10 रुपया में 10 रहा है यहां 10 यहां 11 संत्रा संत्रा को इक्वल कर दिया और जो रुपीज उससे हमने टोटल निकाल लिए ठीक है अब इसको आप लोग खुद करोगे सेम चीज है मैंने एंसर यहां लिख दिया आप प्लीज इसको देखना आप कर पाते हो कि नहीं कि 8 पैन 9 रुपय में खरीदा तो 9 पैन 8 रुप यहां तो लॉस होगा तो आप यह बस जो मैंने बता है उसको अब यह कोसं जो है आप ध्यान से इसको नौट करके लिए जो बताने जा रहा हूं यह सॉलिड तरीका में बताने जा रहा हूं देखो इन यह सकेंडिस को आप कैसे करोगे एक व्यक्ति ठीक है पांच रुपे म मैं आप एक पार्ट में और करूँगा जिसमें इस टाइप के कोसंस दो तीन तरीके के होते हैं टाइपस के वह मैं आपको करूँ एक व्यक्ति पांच रुपे के दस अंडे बेचते हैं तथा बीस परसेंट देखो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट अगर आपको कोई भी एक् पांच रुपे के दस अंडे बेचता है और उसने बीस परसेंट का लाव कमा लें तो पांच रुपे के कितने अंडे खरीदता है आप इस टाइप के कोईशन में आप एक्जाम में चक्रा जाओगे थोड़ा आप निकाल भी सकते हो लेकिन टाइम लग जाएगा अब देख पांच रुपे में जब 10 अंडा बिचता है तो उसको 20 परसेंट का प्रोफिट होता है तो उपर लिखो 5 क्योंकि टोटल आपका पैसा कितना है आपके पास 5 हैं अंडा आपने कितना खर्दा 10 तो हर अंडे के आपका खीमत पता चल जाएगा एक अंडा आपको प्रोफिट क डिखोगे आप हंडडे क्यों लिखोगे क्योंकि हम यहां CP का बात कर और CP हम 100 होता है अब यहांसे क्या करोगे 5 से 5 काट यह solid तरीका में बतानों ठीक है यहां से यह काटोगे ठीक है और यहां से एक यह और कर जाएगा तो x का value जो आजएगा यह आजएगा आपका 2N solid एक दम तरीका है ठीक है आपको जब भी आप इस questions को not बना कि इस technique को आप लिख लोगे ठीक है क्योंकि यही एक्जाम में आपको काम आएगा ने तो इदर उदर करते रह चाओगे बहुत तरीका है इसका लेकिन एक्जाम में यही तरीका आपको करना अब यह आखरी question है देखो एक बैमान ठीक है इस पर भी 2-3 तरीके का बनता है से हम लोग बात करें एक बेपान दुकन दार क्रिया मुल्य पर समान बेचने का दावा करते हैं कोई बेमान आदमी है ठीक है क्या बोलता है जितना पर भी खरीद के लिए उतना पर यह बेच दूंगा एक दम इस तरीके साब आप खुस होगे ठीक है बट वह करता क्या है प उसको तो देना चाहिए एक हजार ग्राम पर वो दे कितना रहा है 960 ग्राम तो बताइए कि उसका लाप परसेंट कितने अब ध्यान से समझो मालो कि हर एक ग्राम का दाम एक रुपया था ठीक है एक रुपया था तो दे कितना रहा है आपको 960 ग्राम दे रहा है 960 ग्राम म बचा कितना रहा है वो 40 ठीक है तो 40 रुपया वो बचा रहा है ठीक है और उसका CP कितना है आपका 960 है तो इसको जब आप solve करोगे ठीक है और into यहां 100 लिखोगे ठीक है तो इसका जो सही answer आजएगा यह आजएगा 4.166 ठीक है तो यह जो मैंने समझाया प्लीज समझ आजएगा solve तो आपको करना परेगा timer के साथ कीजिए तभी आप exam में success rate जो है आपका ठीक है वो और ऊपर रहेगा मतलब किसी exam में आप कुछ नमर से आप छूट जा रहे हो तो timer लेगे कीजिए आपका definitely exam निकल जाएगा ठीक है so thank you so much किसी भी तरीके का doubt होगा feel free to comment I am all here to help you all so thank you so much for joining dream dose jahind